हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंजन महांती और आप देख रहे हैं medical solver YouTube channel. Friends, आज का इस टॉपिक पर हम बात करेंगे HSG test के बारे में, यानी कि HSG test क्या है, HSG test कब किया जाता है और HSG test कैसे किया जाता है। सो, सब कुछ डिटेल्स आपको आज का इस टॉपिक पर मिल जाएगा, इसलिए आज का इस टॉपिक को आप कम्प्लीटली वॉच कीजिएगा, तभी आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी के पास एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल कॉल पे क्लिक करें, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा और नई नई जानकारी भी आप लोगों को मिल जाएगा। सो इसलिए चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का इस टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे HSG test क्या है। देखिए फ्रेंड्स, HSG का जो फुल फॉर्म आता है हिस्टेरोसल्पिंगोग्राफी, यानी कि ये एक टाइप का एक्सरे होता है और उस एक्सरे के द्वारा ये पता चल जाता है कि फीमेल का जहाँ पर ओवरी से दोनों फैलोपियन ट्यूब आके जहाँ पर यूट्रस में मिक्स हुआ है, उन दोनों फैलोपियन ट्यूब में अगर कोई ब्लॉकेज बन चुका है तो इस एक्सरे के द्वारा पता चल जाता है, ठीक है। सो इसलिए इस टेस्ट को किया जाता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि HSG test को कब किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, अगर किसी महिला का काफ़ी दिन से ट्राई करने के बाद बेबी इश्यूज नहीं आ रहा है, बेबी कॉन्सीव नहीं हो रहा है, बहुत दिन से ट्राई कर लिया है और बहुत सारा डॉक्टर को दिखा लिया है, बहुत सारा मेडिसिन को यूज़ किया है, बहुत सारा इंजेक्शन को यूज़ किया है, तभी भी बेबी इश्यूज नहीं आ रहा है, तो लास्टली डॉक्टर ये रिकमेंड करता है हमेशा इस HSG HSG test को करने के लिए, ठीक है। और HSG test के द्वारा ये पता चल जाता है कि फीमेल का जो फैलोपियन ट्यूब होता है, उस फैलोपियन ट्यूब में अगर कोई ब्लॉकेज बन चुका है तो उसके बारे में पता चल जाता है। क्योंकि अगर उस फैलोपियन ट्यूब में अगर कोई ब्लॉकेज हो जाता है तो क्या होता है कि फीमेल का जो ओवरी होता है, उस ओवरी से जहाँ जहाँ से अंडाणु निकल के बाहर आता है, ठीक है, उस अंडाणु ठीक तरह से निकल के बाहर में नहीं आ पाएगा। उसकी वजह से क्या होगा कि जब मिलन होगा, ठीक है, जब हस्बैंड एंड वाइफ का मिलन होगा, तब क्या होगा कि स्पर्म, हस्बैंड का जो स्पर्म है उस स्पर्म जाके उस महिला का जो अंडाणु है उसके साथ मिलन ठीक तरह से नहीं हो पाएगा, ठीक है। उसकी वजह से क्या होगा कि बेबी कॉन्सीव नहीं होगा, यानी कि प्रेगनेंसी के लिए इश्यूज नहीं आएगा। सो अगर फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज है तो बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, यानी कि बेबी कॉन्सीव नहीं होता है। और HSG test जो है बहुत ही वाइटल है और टेस्ट जो है इसलिए किया जाता है क्योंकि फैलोपियन ट्यूब में अगर कोई ब्लॉकेज बन चुका है या नहीं। सो फ्रेंड्स, अब हम लास्टली जो बात करेंगे कि HSG test को कैसे किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, HSG test करने के लिए डॉक्टर आपको रिकमेंड करता है कि HSG test करने के लिए आपको जहां पर जाना पड़ता है, एक प्राइवेट लैब में जाना पड़ता है और वहां पर डॉक्टर करता है, ठीक है। इस टेस्ट को इस टेस्ट को डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। और इस टेस्ट करने से पहले क्या किया जाता है कि सबसे पहले फीमेल का जो वेजाइना है उस वेजाइना के द्वारा यूट्रस में एक इंजेक्शन को इंजेक्शन को पुश किया जाता है, ठीक है। इंजेक्शन यानी एक टाइप का व्हाइट टाइप का लिक्विड होता है, उस व्हाइट टाइप का लिक्विड को उस फीमेल का जो वेजाइना के द्वारा पुश किया जाता है, बहुत सारा इंजेक्शन को पुश किया जाता है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा इंजेक्शन है, ठीक है। उस इंजेक्शन को पुश करने के बाद क्या होता है कि फीमेल का वेजाइना के द्वारा यूट्रस में चला जाता है, पूरा यूट्रस में फैल जाता है। उसके बाद क्या होता है कि उस जो व्हाइट टाइप का जेली है, यानी कि जो लिक्विड है, उस लिक्विड फीमेल का यूट्रस में पहुंचने के बाद जहां पर फैलोपियन ट्यूब है, दोनों फैलोपियन ट्यूब में चला जाएगा। उसके बाद फीमेल का ओवरी तक चला जाएगा, ठीक है। और उसके वजह से क्या होगा कि जब एक्सरे करेगा, ठीक है, एक्सरे करने के बाद ये पता चल जाएगा कि फीमेल का यूट्रस में यानी कि जहाँ पर फैलोपियन ट्यूब है उस दोनों फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज हो चुका ही नहीं, क्योंकि जो लिक्विड है इस लिक्विड व्हाइट टाइप का है, इसलिए व्हाइट टाइप का फोटो आ जाता है, ठीक है। और उस व्हाइट टाइप का फोटो में ये पता चल जाता है कि फीमेल का जो दोनों फैलोपियन ट्यूब है उस फैलोपियन ट्यूब क्लियरली देखा जाता है कि वहाँ पर अगर कोई ब्लॉकेज बन चुका है या नहीं। सो इसलिए इस व्हाइट टाइप का लिक्विड को प्रेस किया जाता है, जिसकी वजह से क्लियरली देखा जाता है कि फैलोपियन ट्यूब में कोई ब्लॉकेज हो चुका है नहीं। सो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का HSG test को किया जाता है। और HSG test करने के बाद आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है कि HSG test करने के बाद काफ़ी लंबे समय तक पेन हो सकता है, ठीक है। उसकी वजह से आपको पेन किलर लेना पड़ता है। जहाँ पर आप टेस्ट करेंगे वहाँ पर भी दे, दे देता है, नहीं तो आप किसी मेडिकल शॉप में जाके आप पेन किलर ले सकते हैं, पेन किलर थोड़ा ले सकता है, ठीक है। और क्या होता है कि HSG test करने के बाद क्या होता है कि शायद एक से दो दिन जो लिक्विड अंदर चला गया है उस लिक्विड बाहर तक आ, आता है, ठीक है। यानी कि बहुत अंदर चला जाता है, यूट्रस में जाके फैलोपियन ट्यूब में जाके ओवरी तक पहुंच जाता है। सो उस लिक्विड बाहर पहुंचने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। सो इसलिए शायद एक से दो दिन आपका जो लिक्विड है लिक्विड बाहर आ सकता है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा कि HSG test क्या है, HSG test कब किया जाता है और HSG test को कैसे किया जाता है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप लोगों को आज का इस वीडियो में सब कुछ समझ में आ गया होगा। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर इसके बारे में आपको कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट बॉक्स में जाके आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने में। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल कॉल पे क्लिक करें, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। और आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver, और हो सके इंस्टाग्राम पर आपके साथ बातें भी हो सकता है। सो इसलिए इंस्टाग्राम पर आप जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का इस टॉपिक को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.